सबसे पहले इस टाइटल को देखते हैं, ट्रेडिंग अप। ट्रेडिंग अप का मतलब होता है कोई प्रोडक्ट है उसके फीचर्स को और ज़्यादा बढ़ा देना ताकि उसकी ओवरऑल प्राइस जो है वो बढ़ जाए, उसे हम बोलते हैं ट्रेडिंग अप। और इसका उल्टा होता है ट्रेडिंग डाउन। ट्रेडिंग डाउन का मतलब है कोई प्रोडक्ट है उसके फीचर्स को आपने कम कर दिया तो उसकी प्राइस भी जो है वो कम हो जाती है। ट्रेडिंग अप में क्या किया जाता है, जो हायर एंड मार्केट है, यानी कि ऐसे कंज्यूमर्स जो ज़्यादा पैसा देने को तैयार हैं अच्छे प्रोडक्ट के लिए, उसे टारगेट किया जाता है। और ट्रेडिंग डाउन में क्या किया जाता है, इसका जस्ट उल्टा, लोअर एंड मार्केट को टारगेट किया जाता है। तो देखते हैं World Bank's growth prognosis for India, कि वर्ल्ड बैंक ने ग्रोथ के संबंध में जो प्रेडिक्शन किया है इंडिया के संबंध में, यहाँ प्रोग्नोसिस का मतलब हो जाएगा एक तरह से फोरकास्ट करना, प्रेडिक्शन करना फॉर इंडिया मूड्स। तो वर्ल्ड बैंक ने ग्रोथ के संबंध में, यानी कि जो भारत है उसकी आर्थिक वृद्धि कितनी रहेगी, आर्थिक ग्रोथ कितनी रहेगी, इसके संबंध में जो प्रेडिक्शन किया है, तो उसके माध्यम से क्या हुआ है कि वर्ल्ड बैंक का जो प्रोग्नोसिस है, मूट्स, मूट का मतलब होता है डिस्कशन के लिए कोई बात सामने रखना, उसको हम बोलते हैं मूट। मूट का मतलब है कि भाई सब्जेक्टेड टू डिस्कशन, यानी कि कोई ब-, कोई विचार है जिसे आप क्या करते हो, रखते हो, ताकि उस पर और ज़्यादा तर्क वितर्क किया जा सके, उस पर और ज़्यादा डिस्कशन किया जा सके। मूट्स सम पॉलिसी शिफ्ट्स, कहने का मतलब यह है कि वर्ल्ड बैंक ने ग्रोथ संबंधित जो प्रेडिक्शन किया है इंडिया के लिए, वो प्रेडिक्शन हमारे सामने इन बातों को रखता है। किन बातों को? कि इस बात पर विचार किया जाए कि क्या कुछ पॉलिसी में परिवर्तन किए जाने चाहिए, क्या कुछ पॉलिसी शिफ्ट्स किया जाना चाहिए। In its latest India development update, the World Bank has raised, raise का मतलब है और बढ़ा देना, और ऊपर उठा देना किसी चीज़ को। Its 2024-25 GDP growth forecast for the economy to 7%। तो अभी हाल ही के नवीनतम इंडिया डेवलपमेंट अपडेट में वर्ल्ड बैंक ने क्या किया है, 2024-25 के जो जीडीपी ग्रोथ फोरकास्ट, वही फोरकास्ट का मतलब प्रेडिक्शन करना, तो इंडिया के लिए जो प्रेडिक्शन जीडीपी ग्रोथ को लेकर वर्ल्ड बैंक ने किया था, उस प्रेडिक्शन को और ऊपर उठा दिया है वर्ल्ड बैंक ने और कहा है कि भाई 2024-25 में भारत की जो जीडीपी ग्रोथ है वो कितनी रहेगी? सात प्रतिशत। और पहले कितनी बताई थी वर्ल्ड बैंक ने जीडीपी ग्रोथ भारत की? फ्रॉम 6.6 परसेंट एस्टिमेटेड। एस्टिमेटेड का मतलब है आकलित, अनुमानित। अर्लियर, अर्लियर यानी पूर्व में, दिस ईयर यानी कि इस साल के पूर्व में वर्ल्ड बैंक ने भारत के संबंध में कहा था कि भाई भारत की जीडीपी ग्रोथ जो है वो 6.6 परसेंट रहेगी 2024-25 के लिए, लेकिन अब उस आंकड़े को बढ़ा दिया है वर्ल्ड बैंक ने और कहा है कि भाई भारत की ग्रोथ कितनी रहेगी? सात प्रतिशत। द प्रोजेक्शन, प्रोजेक्शन का मतलब यही होता है एक तरह से forecast, is now in sync with predictions. देखो सिंक का मतलब है एक तरह से मेल खाना, with predictions from the International Monetary Fund and Asian Development Bank. अब देखो कि एशियन डेवलपमेंट बैंक की तरफ से, इसके अलावा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने भारत की जीडीपी ग्रोथ को लेकर जो प्रेडिक्शंस किए थे, उन प्रेडिक्शंस से अब वर्ल्ड बैंक का प्रेडिक्शन भी मेल खा रहा है। बट अ टेड लोअर, यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है ना बट अ टेड लोअर का मतलब है थोड़ा सा नीचे, than the 7.2% uptick projected by the RBI. RBI ने भारत की ग्रोथ को लेकर क्या प्रोजेक्शन किया था? आरबीआई ने कहा था कि भाई भारत की ग्रोथ जो है वो कितनी रहेगी? लगभग 7.2 प्रतिशत, projected by the RBI and Fitch Ratings. तो फिच रेटिंग्स और आरबीआई के द्वारा भारत की जीडीपी ग्रोथ के संबंध में कहा था कि भाई ये कितनी रहेगी? 7.2 प्रतिशत। तो 7.2 प्रतिशत के आंकड़े से ये 7 प्रतिशत जो है थोड़ा सा नीचे है, लेकिन International Monetary Fund, Asian Development Bank और वर्ल्ड बैंक है ना, तीनों लगभग जो है वो 7 प्रतिशत के आसपास ही भारत की जीडीपी ग्रोथ को बता रहे हैं। अर्लियर, पूर्व में, growth hopes for India were slightly modest. Modest का मतलब होता है न तो ज़्यादा न कम। Growth hopes for India were slightly modest, partly due to its strong 8.2% growth last year. पिछले साल की अगर हम बात करें तो भारत की जीडीपी ग्रोथ कितनी रही थी? 8 पॉइंट, पार्टली का मतलब होता है आंशिक रूप से, partly due to its strong 8.2% growth last year, कि पिछले साल की अगर हम बात करें तो स्ट्रॉन्ग जीडीपी ग्रोथ भारत की रही थी कितनी? 8.2 प्रतिशत। तो इस लास्ट ईयर की इस स्ट्रॉन्ग ग्रोथ के कारण इस साल भी जो ग्रोथ से जुड़ी हुई जो उम्मीदें थी वो थोड़ी सी ज़्यादा थी।
एंड प्रोस्पेक्ट्स ऑफ, प्रोस्पेक्ट का मतलब है संभावना, of the global economy, staying का मतलब है बने रहना, weak due to restrictive monetary policies. Restrictive का मतलब है रोकने वाली, रेस्ट्रिक्ट करने वाली, monetary policies. And persistent, persistent का मतलब है लगातार बने रहने वाला, लगातार बनी रहने वाली। जियोपॉलिटिकल टेंशंस, भू राजनैतिक टेंशंस। जियोपॉलिटिकल टेंशंस का मतलब है उदाहरण के तौर पे जैसे हमें गाजा क्षेत्र में जो है वार देखने को मिल रहा है, रशिया और यूक्रेन के बीच में जो है वार देखने को मिल रहा है, यानी कि देशों के बीच जो राजनीतिक संबंध हैं वे किस तरह से प्रभावित हो रहे हैं, इसको हम बोलते हैं जियोपॉलिटिक्स। तो इस बात की भी संभावना थी क्या कि जो ग्लोबल इकोनॉमी है वो वीक बनी रहेगी। किस कारण से? Due to restrictive monetary policies, कि मॉनेटरी पॉलिसीज जो हैं वो एक तरह से रेस्ट्रिक्टिव हैं और इसके कारण, और दूसरी बात लगातार जो जियोपॉलिटिकल टेंशन्स है वो पूरे विश्व में जो है बनी हुई है, तो इस कारण भी ये उम्मीद थी कि ग्लोबल इकोनॉमी जो है वीक रहेगी। तो एक तो ग्लोबल इकोनॉमी के वीक बने रहने की उम्मीद थी और दूसरी बात पिछले साल भारत का जो ग्रोथ प्रोस्पेक्ट था वो बहुत अच्छा था, तो इनको देखते हुए लग रहा था कि भाई इस साल जो है भारत की जो ग्रोथ है वो काफ़ी ठीक-ठाक रहेगी। The World Bank estimates global growth to be the same as last year's 2.6% pace. Pace का मतलब होता है चाल, रफ्तार। वर्ल्ड बैंक ने ये एस्टिमेट किया है, ये आकलन लगाया है कि ग्लोबल ग्रोथ कितनी रहेगी, टू बी द सेम, समान ही रहेगी जितने की लास्ट ईयर रही थी। कितनी रही थी लास्ट ईयर ग्लोबल ग्रोथ? 2.6%। वे बिलो, और ये बहुत ज़्यादा कम है प्री पेंडेमिक लेवल्स। पेंडेमिक का मतलब है यहाँ पे वैश्विक महामारी, कोरोना वायरस की बात हो रही है, कोरोना महामारी की बात हो रही है। तो कोरोना महामारी के पहले जो ग्रोथ का लेवल था, वर्ल्ड की हम बात कर रहे हैं, तो वो लेवल ज़्यादा था और प्री पेंडेमिक लेवल से अब जो ये लेवल चल रहा है ना वो काफ़ी कम चल रहा है। ये 2.6% का जो ग्रोथ लेवल है वो बहुत ही कम है। डेस्पाइट दिस, डेस्पाइट के बावजूद, despite this subdued external environment. Subdued का मतलब होता है जहां आपको बहुत ही एक तरह से एनर्जी की कमी देखने को मिलती है, स्ट्रेंथ की कमी देखने को मिलती है। तो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की अगर हम बात करें, बाहरी वातावरण की अगर हम बात करें, तो वहाँ हमें कम इंटेंसिटी दिखाई देती है ना, लो एनर्जी दिखाई देती है। एंड द डिसिपेशन, डिसिपेशन का मतलब होता है धीरे धीरे जो है समाप्त हो जाना, gradually disappearing, dissipation of post COVID nineteen rebound. Rebound का मतलब होता है फिर से उछाल आना, रिबाउंड इफेक्ट्स। देखो पोस्ट कोविड नाइन्टीन, कोविड नाइन्टीन के बाद में रिबाउंड इफेक्ट देखा गया, यानी कि कोविड नाइन्टीन के कारण जो है पूरी तरह से अर्थव्यवस्थाएं या ग्रोथ जो है वो रुक गई थी, लेकिन जैसे ही लॉकडाउन हटे इसके बाद में क्या हुआ, रिबाउंड देखा गया, यानी कि ज़बरदस्त ग्रोथ में चेंजेस आए, है ना, ग्रोथ में पॉजिटिव चेंजेस आए। तो ये जो पोस्ट कोविड नाइन्टीन रिबाउंड इफेक्ट था वो भी धीरे धीरे जो है कम हो रहा है, डिसिपेट हो रहा है। इसके अलावा एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की अगर हम बात करें, है ना, पूरे एक वर्ल्ड लेवल पे अगर हम बात करें तो वहाँ भी एनर्जी जो है ना वो कम दिखाई देती है। तो इन सबको ध्यान में रखते हुए द बैंक्स इकोनॉमिस्ट now expect कि वर्ल्ड बैंक के जो अर्थशास्त्री हैं वो ये उम्मीद करते हैं क्या इंडियाज ग्रोथ टू रिमेन, कि भारत की जो जीडीपी ग्रोथ है वो बनी रहेगी, कितनी strong this year at seven percent, है ना, काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनी रहेगी और कितनी रहेगी, लगभग सात प्रतिशत। हाउएवर, हालांकि external risk could cloud this. देखो कोई भी चीज़ अगर क्लाउड करती है तो इसका मतलब है वो प्रोग्रेस में रुकावट डाल सकती है, यानी कि बोलते हैं ना कि भाई बादल छा गए हैं इसके ऊपर, तो बादल छा जाने का मतलब है कि भाई निगेटिवली आप प्रभावित हो रहे हो। तो जो बाहरी चुनौतियां हैं, एक्सटर्नल रिस्क्स हैं, वे भारत की जो ग्रोथ है उसको खतरे में डाल सकती हैं। इंक्लूडिंग क्या खतरे हैं भारत की ग्रोथ के लिए, including pressures on supply chains and commodity prices, कि जो, जो भी कमोडिटीज़ हैं उनकी जो प्राइसेस है, जो सप्लाई चेन है, आपूर्ति चेन है, उस पर जो प्रेशर बना हुआ है। एंड अ रिसर्जेंस, रिसर्जेंस का मतलब है फिर से उभरना, फिर से सामने आना। ऑफ इन्फ्लेशन का मतलब है यहाँ पे मुद्रास्फीति, महंगाई। दैट कुड कंपेल, यानी कि महंगाई जो है वो फिर से बढ़ सकती है और ये बढ़ी हुई महंगाई कंपेल कर सकती है। कंपेल करने का मतलब है फोर्स करना, कुड यहाँ पे आया है पॉसिबिलिटी के लिए। Could compel central banks to hold interest rates higher और लॉन्गर। होल्ड का मतलब है पोजीशन को बनाए रखना, कि अगर इन्फ्लेशन बढ़ती है, है ना, अगर ऐसा होता है तो ये बढ़ी हुई इन्फ्लेशन फोर्स कर सकती है, मजबूर कर सकती है सेंट्रल बैंक्स को कि सेंट्रल बैंक्स जो हैं वे इंटरेस्ट रेट को लंबे समय तक हाई बनाए रखें। द बैंक एक्सपेक्ट्स, जो वर्ल्ड बैंक है वो ये उम्मीद करता है प्राइवेट कंजम्पशन, निजी उपभोग टू राइज, बढ़ना 5.7% and the farm sector to grow 4.1% this year, कि इस साल कृषि क्षेत्र में 4.1% की ग्रोथ रहेगी और जो प्राइवेट कंजम्पशन है उसमें 5.7% की जो है ग्रोथ देखने को मिलेगी, है ना, ऐसा वर्ल्ड बैंक उम्मीद करता है।
From last year's anaemic trend, anaemic का मतलब होता है without any energy. From last year's anaemic trend, है ना, पिछले साल के ट्रेंड की अगर हम बात करें कि ये जो फार्म सेक्टर था या प्राइवेट कंजम्पशन था तो उसमें इतनी एनर्जी नहीं थी, यानी कि इतना ग्रोथ नहीं देखी गई थी। A recovery in farms could offset, अगर रिकवरी होती है फार्म क्षेत्र में, कृषि क्षेत्र में, कुड यहाँ पे आया है पॉसिबिलिटी के लिए, ऑफसेट का मतलब होता है संतुलित करना, बैलेंस करना। A slight moderation in industrial growth, देखो इंडस्ट्रियल ग्रोथ में स्लाइट मॉडरेशन का मतलब है कि जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है उसमें जो थोड़ी कमी आई है उस कमी की पूर्ति कर सकती है हमारी, हमारा ये जो फार्म क्षेत्र है ना, ये जो कृषि क्षेत्र है, वो कृषि क्षेत्र इस चीज़ को बैलेंस कर सकता है। किस चीज़ को? इंडस्ट्रियल ग्रोथ में जो थोड़ी सी कमी आएगी तो उस कमी को फार्म सेक्टर जो है वो बैलेंस कर सकता है। और ये जो फार्म सेक्टर है हमारा, रिवाइव का मतलब है पुनर्जीवित करना, वीक रूरल डिमांड एंड, और जो कमज़ोर ग्रामीण डिमांड है, यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में अगर हम देखें तो जो डिमांड है वो काफ़ी कम है, तो इस वीक डिमांड में और मजबूती ला सकता है फार्म सेक्टर। एंड हेल्प, और क्या कर सकता है फार्म सेक्टर? बोल्स्टर का मतलब है सपोर्ट प्रोवाइड करना private investment in the medium term, कि मीडियम टर्म का मतलब हुआ मध्यावधि, कि थोड़ी देर के लिए, मध्यावधि के लिए जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट है उसे भी फार्म सेक्टर बोल्स्टर यानी कि सपोर्ट दे सकता है। With GDP growth expected to hover, hover का मतलब है मंडराना, बने रहना, in the 6.5% to 6.7% range in coming years, की आने वाले वर्षों में जीडीपी ग्रोथ जो है उसके संबंध में ये उम्मीद है कि वो 6.5 से 6.7% के दायरे के बीच बनी रहेगी। On India's imperative, on India's imperative to generate non farm jobs. अब देखो इंडिया के लिए ये इम्पेरेटिव है, इम्पेरेटिव का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा अर्जेंट होना, extremely important to generate non farm jobs, कि भारत के लिए बहुत ही ज़रूरी है कि भारत जो गैर कृषि जॉब्स हैं उन्हें और ज़्यादा पैदा करे, उन्हें जनरेट करे। The bank acknowledged ideas such as, acknowledge का मतलब होता है स्वीकार करना, such as the production linked incentive. Incentive का मतलब होता है प्रोत्साहन देना, किसी चीज़ को कोई बढ़ावा देना। Incentive schemes To support private manufacturing investment, कि जो प्राइवेट मैन्युफैक्चरिंग इन्वेस्टमेंट है इनको सपोर्ट करने के लिए क्या किया जा सकता है, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स है ना, यानी कि प्रोडक्शन से जुड़ी हुई कुछ इंसेंटिव देने वाली स्कीम्स जो हैं उनको वर्ल्ड बैंक जो है उसने एक्नॉलेज किया है कि भाई इनको जो है आप और जारी रख सकते हो। इसके अलावा जैसे कि न्यू एम्प्लॉयमेंट लिंक्ड इंसेंटिव, रोजगार से जुड़े हुए अन्य जो इंसेंटिव्स हैं ना, तो ये कुछ बातें हैं जो हेल्प कर सकती हैं। But these may not be able to generate the scale of activity. लेकिन हमने यहाँ पे बात की कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव्स हैं, एम्प्लॉयमेंट लिंक्ड इंसेंटिव्स हैं, लेकिन ये शायद पर्याप्त नहीं है। May not be able to generate the scale of activity India needs to engage its young workforce, कि भारत की जो यंग वर्कफोर्स है, यानी कि भारत के पास काम करने वाले लोग बहुत ज़्यादा हैं और उन सबको एंगेज किया जा सके, यानी कि उन सबको काम में लगाया जा सके, तो उसके लिए भारत को बहुत बड़े पैमाने पर एक्टिविटीज़ की आवश्यकता है। The bank has emphasized, emphasize का मतलब जोर देना, the need for a rethink. तो वर्ल्ड बैंक ने इस बात पे जोर दिया है कि ज़रूरत है किस चीज़ की, कि एक बार फिर से विचार किया जाए किस चीज़ पे, on India's approach to a critical growth engine. Critical का मतलब है बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रोथ इंजन। अब देखो भारत की जो ग्रोथ है उसका मुख्य इंजन क्या है, ट्रेड, व्यापार। तो इस व्यापार के प्रति भारत की जो, भारत का जो दृष्टिकोण है, भारत की जो अप्रोच है, उसको रीथिंक की आवश्यकता है। यानी कि ट्रेड को लेकर, ट्रेड जो कि भारत का ग्रोथ इंजन है, इस संबंध में जरूरी है कि भारत एक बार से पुनः विचार करे, पुनः सोचे। India's global trade share does not match its economy size, यानी कि भारत की अर्थव्यवस्था का जो साइज है उसके अनुपात में भारत ग्लोबल ट्रेड नहीं करता है। कि भारत का जो ग्लोबल ट्रेड शेयर है वो मैच नहीं करता है उसकी इकोनॉमी से, यानी कि भारत की अर्थव्यवस्था तो बहुत बड़ी है लेकिन उस अनुपात में भारत ग्लोबल ट्रेड नहीं करता है। And it is yet to capitalise, capitalise का मतलब है यहाँ पे एक तरह से लाभ लेना। येट, येट का मतलब अभी किया नहीं है, करना है। And India is yet to capitalise on the opportunity presented by China's withdrawal. Withdrawal का मतलब है पीछे हट जाना।
फ्रॉम लेबर इंटेंसिव, इंटेंसिव का मतलब होता है गहन, लेबर इंटेंसिव का मतलब है जहाँ लेबर बहुत ज़्यादा है, लेबर इंटेंसिव प्रोडक्शन और द मच वांटेड, वांटेड का मतलब है जिसकी बहुत ज़्यादा प्रशंसा की गई है, जिसकी बहुत ज़्यादा तारीफ की गई है। मच वांटेड का मतलब है जिसकी बहुत ज़्यादा तारीफ की गई है। China plus one, China plus one क्या है? China plus one, China plus one जो है एक ऐसी बिजनेस स्ट्रेटजी है जिसके तहत क्या किया जाता है, डाइवर्सिफाइंग मैन्युफैक्चरिंग, कि जो सप्लाई चेन है और जो निर्माण है उसको डाइवर्सिफाई किया जाता है beyond China to other countries, यानी कि चाइना के बाहर अन्य कई देशों को इंक्लूड करते हुए सप्लाई चेन को बढ़ाया जाता है, मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाया जाता है। क्यों? क्योंकि जियोपॉलिटिकल टेंशन्स के कारण अगर मान लो एक देश में आपको व्यापार करने में दिक्कतें आ रही हैं तो बाकी तो देश है ना आपके लिए, तो इसके, इसे कहा गया है चाइना प्लस वन, यानी कि कई देशों के साथ जो है अपने व्यापार को बढ़ाना ताकि रिस्क जो है कम हो सके। तो देखो कहने का मतलब क्या है कि भारत को अभी इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाना है जो अपॉर्चुनिटी चाइना ने हमारे सामने प्रस्तुत की है। चाइना जो है पीछे हट गया है किस चीज़ से? लेबर इंटेंसिव प्रोडक्शन से। तो भारत इस लेबर इंटेंसिव प्रोडक्शन का लाभ उठा सकता है। तो ये जो लेबर इंटेंसिव प्रोडक्शन है या फिर मच वांटेड जिसकी बहुत ज़्यादा तारीफ की गई है, चाइना प्लस वन है ना, यहाँ से चाइना हटाए तो इस खाली जगह का, इस अपॉर्चुनिटी का भारत को लाभ लेना चाहिए। और इसके माध्यम से क्या करना चाहिए? ग्लोबल रीसेट। रीसेट का मतलब है पुनः सेट करना। तो ये अब जैसे चाइना हटता है वहाँ से तो क्या कर सकता है, भारत उसकी जगह ले सकता है। अ कंसर्न का मतलब है एक जो चिंता है, इज अ डिक्लाइन का मतलब है कमी आना, in export related jobs over the past decades, कि पिछले दशक के दौरान हमने क्या देखा, जो एक्सपोर्ट रिलेटेड जॉब्स हैं यानी कि एक्सपोर्ट रिलेटेड जो जॉब्स हैं उनमें कमी आई है, है ना। तो ये एक कंसर्न है, एक चिंता का विषय है। फ्लैग्ड बाय, और ये बात किस, किसने चिन्हित की है? फ्लैग्ड, फ्लैग्ड का मतलब है दिखाना, चिन्हित करना, by the bank, World Bank के द्वारा ये बात चिन्हित की गई है। कोइंसाइड का मतलब है मेल खाना, with a shift towards capital and skill intensive exports. क्या देखने को मिला है? देखने को ये मिला है कि एक्सपोर्ट रिलेटेड जॉब्स में कमी आई है। इसके अलावा शिफ्ट देखने को मिला है, परिवर्तन देखने को मिला है किस, किस चीज़ की ओर? कैपिटल एंड स्किल इंटेंसिव का मतलब है जिसमें आपकी स्किल बहुत ज़्यादा भूमिका निभाती है। स्किल इंटेंसिव एक्सपोर्ट जो है उसमें बढ़ोतरी हुई है।
While trade facilitation steps, trade facilitation steps का मतलब हुआ कि फैसिलिटेट करने का मतलब होता है सुगम बनाना और आसान बनाना। एंड द परस्यूट, परस्यूट का मतलब है यहाँ पे पाने का प्रयास करना, of free trade agreements are commendable. Commendable का मतलब होता है तारीफ के लायक, प्रशंसनीय। जबकि जो ट्रेड फैसिलिटेशन स्टेप्स हैं, इसके अलावा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स को पाने का जो परस्यूट है, उसको पाने की जो कोशिश है, ये, ये कदम जो हैं ये कमेंडेबल हैं, ये प्रशंसा के लायक हैं। लेकिन सम लाइक द वन, लेकिन कुछ स्टेप्स की अगर हम बात करें, कुछ कदम की अगर हम बात करें, जैसे कि some like the one with E F T A have limited potential. लेकिन अगर हम कुछ ट्रेड एग्रीमेंट्स की बात करें, उदाहरण के तौर पे ई एफ टी ए की बात करें, ई एफ टी ए क्या है? यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन। तो ये जो ई एफ टी ए है, इन, इनके साथ अगर हम देखें तो यहाँ लिमिटेड पोटेंशियल है, है ना, यानी कि जहाँ यहाँ ज़्यादा ग्रोथ की उम्मीदें नहीं है, है ना, ग्रोथ की उम्मीदें कम है, लिमिटेड पोटेंशियल है। इट नोटेड, है ना, ये बात वर्ल्ड बैंक ने नोट की। Progress has been hampered, hamper का मतलब होता है रुकावट डालना, by new barriers to goods, services and investments. अब देखो, जो भी गुड्स हैं, जो भी उत्पाद हैं, सर्विसेज हैं, इन्वेस्टमेंट्स हैं, उनके आगे कई रुकावटें आई हैं। बैरियर्स का मतलब है रोक, रोक, बाधाएं, रुकावटें। तो इन रुकावटों के कारण जो प्रोग्रेस है वो मंद पड़ी है, है ना, वो हैम्पर हुई है। And it has called for, और वर्ल्ड बैंक ने इस बात की डिमांड की है, a new strategic trade plan की एक नया रणनीतिक व्यापारिक प्लान बनाया जाए दैट रिड्यूसेस टैरिफ्स, है ना, और उस स्ट्रेटजिक ट्रेड प्लान के अंतर्गत क्या किया जाए, जो विभिन्न तरह के टैरिफ्स हैं, विभिन्न तरह के जो टैक्स हैं, उनको रिड्यूस किया जाए। इसके अलावा नॉन टैरिफ बैरियर्स, इसके अलावा एक तो हो गए टैरिफ बैरियर्स, इसके अलावा जो नॉन टैरिफ बैरियर्स हैं उन्हें भी हटाया जाए, as well as F D I curbs, foreign direct investment को लेकर जो रुकावटें हमने लगा रखी हैं ना, कर्ब्स का मतलब है यहाँ पे रुकावटें, उन्हें भी कम किया जाए। एंड अ रीथिंक, और एक बार फिर से पुनः विचार किया जाए किस चीज़ पर, ऑफ द रिलक्टेंस। रिलक्टेंस का मतलब होता है अनविलिंग होना, अनिच्छुक होना, किसी काम को करने के आप इच्छुक नहीं हो। रिलक्टेंस टुवर्ड्स मल्टीलेटरल, प्लूरीलेटरल, देखो ये जो मल्टीलेटरल या प्लूरीलेटरल है इसका मतलब है बहुपक्षीय, पैक्ट का मतलब है समझौते, such as the R C E P. R देखो कि अन्य जो समझौते हैं, कुछ बहुपक्षीय समझौते हैं जिनको लेकर भारत अनविलिंग है, है ना, इच्छुक नहीं है इन समझौतों के प्रति भारत। आरसीईपी का मतलब है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। तो इस तरह के जो बहुपक्षीय पैक्ट्स हैं उनके प्रति भारत की जो रिलक्टेंस है उस पर एक बार फिर से विचार करने की ज़रूरत है। Policy makers must heed this prescription, कि जो हमारे नीति निर्माता हैं, हीड का मतलब है ध्यान देना, उनको क्या करना चाहिए, इस प्रेस्क्रिप्शन पे ध्यान देना चाहिए। प्रेस्क्रिप्शन का मतलब है, देखो प्रेस्क्रिप्शन का एक जनरल मतलब आपको पता होगा, डॉक्टर आपको कागज में कुछ लिख के देता है ना प्रेस्क्रिप्शन कि भाई ये दवाइयाँ ले लेना, तो यही यहाँ पे मतलब है। प्रेस्क्रिप्शन का मतलब है कोई भी प्लान या कोई भी सजेशन जो कि दिया गया है आपको, है ना, इम्प्रूव करने के लिए, है ना। तो कुल मिला के जो वर्ल्ड बैंक के द्वारा इम्प्रूवमेंट्स के लिए, है ना, सुधार के लिए जो कुछ बातें बताई गई हैं उन पर ध्यान देने की ज़रूरत है, यानी कि पॉलिसी मेकर्स उन बातों पे ध्यान दें। इन अर्नेस्ट, इन अर्नेस्ट का मतलब होता है सीरियसली, यानी कि जितने जल्दी हो सके और जितना सीरियस तरीके से हो सके इन बातों पर ध्यान देने की ज़रूरत है। तो कोई भी चीज़ जब इन अर्नेस्ट की जाती है तो इसका मतलब है इट इज़ डन सीरियसली। तो कहने का मतलब है जो बातें बताई गई हैं उन पर बहुत ही सीरियसली और बहुत ही अर्जेंटली विचार करने की आवश्यकता है। ये था हमारा आज का एडिटोरियल।